हेलो गाइज नमस्कार मैं आप लोगे स्केल्ट में स्वागत करता है दोस्तों आजम बात कर रहेंगे डाक सरकर के बार हैं अगर आपको डाक सरकर है तो आप मेरे वीडियो अन तक देखे इस वीडियों हम कुछ घरेलू टिप्स बताएंगे जिसको पर्यूक से आपने डाक स टिप्स है नेचरल इसका कोई भी साइड फ्यक्त नहीं है टिप्स नमर वन एक टमाटर ले एक चमस निम्बू का रस और चुटकी भर बैसन और हल्दी लेका मिक्सी में पीछले इस गाढ़े पेश्ट को अपने आँखों के चारों लगाए और 20 मिनट के बाद चेहरों को दोले ऐसा हफ्ते में तीन बाद जरूर करें आपके डाक सरकर खतम हो जाएंगे टिप्स नमर टू खीरे खीरे या फिर आलू का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लिए खीरे या आलू को क्रैस करके आँखों के ऊपर रखे कुछ देर तक आँखे बंद रखने के बाद डार्क एरिया पर इसे हलके हलके से गुमाएं इससे आँखों के आसपास के थुल थुलापन कम होगा साथ ही कलापन भी घटेगा टिप्स नमर थर्ड बंद आँखों पर गुलाब जल से भिगूई हुई रूई को आँखों पर रखे ऐसा किवाल दस मिनट तक करे ऐसा करने से से कुछ देर छोड़ दे और फिर आँखों को पानी से दोले इससे आपको काफी सहता मिलेगी टिप्स नमर फाइप संतरे का रश और ग्रिसलीन को एक साथ मिलाकर रोजाना आँखों और आसपास के एरिया पर लगाए या बहुत ही परभावसाली है और डार्क सरकर से गरेलू और आर्जवेदिक टिप्स नी बताते हैं जिसका कोई भी साइड इसका नहीं होता है हम वही नुक्सिय को इसका उप्यग हम पहल किये रहते हैं और आप लोग करें अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तो नेरा मेरा चैनल को से क्राइब द्ति श्यार्ट करें, थैंक्यू